Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपको princess cut A line top बनाना बताऊंगी। तो उसके लिए मैंने सिर्फ एक मीटर ये कॉटन का फैब्रिक लिया हुआ है। आप इसे किसी भी फैब्रिक में से बना सकते हैं। तो चलिए, पूरा जो फैब्रिक है उसे मैंने फोर फोल्ड करके बिछाया हुआ है। जो मेरी साइड है वो इसकी बंद वाली साइड है और जो ऊपर की साइड है वो इसकी खुली हुई साइड है। इस तरीके से मैंने इसे फोर लेयर में बिछाया हुआ है। और देखिए, इसकी जो लंबाई मैंने रखी है वो पच्चीस इंच की रखी है। चौबीस इंच तक की लंबाई हमारी बनकर रेडी होगी। और इसकी जो चौड़ाई मैंने रखी है वो तेरह इंच की रखी है, क्योंकि हम इसे ए लाइन शेप में बनाने वाले हैं तो इतनी चौड़ाई हमें काफ़ी रहेगी। अभी देखिए, शोल्डर के लिए हमें साढ़े सात इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि हम इसमें बोटनेक गला बनाने वाले हैं तो शोल्डर हमें साढ़े सात इंच का लेना है। और आर्म होल की लंबाई के लिए भी हमें साढ़े सात इंच पर ही निशान लगाना है। साढ़े सात इंच पर निशान लगाते हुए हमें एक सीधी लाइन ड्रॉ कर देनी है। जितना हमने शोल्डर लिया है उतना ही हमें आर्म होल भी लेना है। अभी यहाँ से हम चेस्ट का मेज़रमेंट लेंगे। तो आपकी चेस्ट का जो भी मेज़रमेंट हो उसका चौथा भाग करना है। और एक इंच हम एक्स्ट्रा रखेंगे, क्योंकि हम प्रिंसेस कट लगाने वाले हैं तो एक इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है और दो इंच हमें लूजिंग के लिए छोड़ना है। तो इस तरीके से हमें टोटल तीन इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा लेना है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट करके तीन इंच फैब्रिक हमें एक्स्ट्रा लेना है, क्योंकि देखिए हम प्रिंसेस कट बनाने वाले हैं तो दोनों साइड से आधा इंच हमारा सिलाई में चला जाएगा। अभी बैक आर्म होल के लिए हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और फ्रंट आर्म होल के लिए एक इंच पर निशान लगाना है और दोनों निशानों पर हमें राउंड शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक आर्म होल के लिए। अभी ऊपर से एक निशान हमें चौदह इंच पर लगाना है, जहाँ से हम कमर का मेज़रमेंट लेते हैं और यहाँ से हमें कमर की चौड़ाई का चौथा भाग करना है और उसमें भी हमें तीन इंच एक्स्ट्रा लेना है, क्योंकि एक इंच हम प्रिंसेस कट के लिए रखेंगे और दो इंच हमें एक्स्ट्रा लेना है लूजिंग के लिए। तो टोटल हमें तीन इंच यहाँ से भी फैब्रिक एक्स्ट्रा ही लेना है। वेस्ट का फोर्थ पार्ट करके तीन इंच एक्स्ट्रा लेना है सिलाई मार्जिन के लिए। अभी नीचे से देखिए, इसकी चौड़ाई हमने तेरह इंच की रखी है तो पूरी ही चौड़ाई हमें ले लेनी है और दोनों निशानों को मिलाते हुए साइड से हमें इस तरीके से लाइन ड्रॉ कर देनी है। अभी नीचे से ऊपर की तरफ हमें तीन इंच पर निशान लगाना है और इस तरीके से हमें तीन इंच पर निशान लगाते हुए राउंड शेप ड्रॉ कर देना है, क्योंकि हम इसे ए लाइन शेप में कट करने वाले हैं इसलिए हल्का सा राउंड शेप ड्रॉ कर देना है। अभी गले की चौड़ाई के लिए हमें साढ़े चार इंच पर निशान लगाना है, क्योंकि हम इसमें बोटनेक गला बनाने वाले हैं तो गले की चौड़ाई साढ़े चार इंच की लेनी है। और पीछे की गले की लंबाई के लिए हमें ढाई इंच पर निशान लगाना है और आगे की गले की लंबाई के लिए हमें चार इंच पर निशान लगाना है और दोनों निशानों पर हमें बोट नेक शेप ड्रॉ कर देना है फ्रंट और बैक नेक के लिए। अभी जहां पर हमारे आर्म होल वाली लाइन है वहां पर हमें आधा इंच पर निशान लगाना है शोल्डर स्लोप के लिए और एक तिरछी लाइन ड्रॉ कर देनी है आधा इंच पर निशान लगाते हुए। ये देखिए इस तरीके से। अभी सबसे पहले मैं बैक नेक और बैक आर्म होल से इसकी cutting कर देनी है।
तो जैसे हमने ड्रॉ किया है बिल्कुल वैसे ही हमें इसकी cutting कर देनी है। तो ये देखिए मैंने cutting कर दी है। अभी हमें इसमें से एक पार्ट को निकाल लेना है और एक पार्ट को निकालने के बाद हम इसे वापस से डबल फोल्ड कर लेंगे और डबल फोल्ड करने के बाद हमें फ्रंट नेक और फ्रंट आर्म होल की cutting कर देनी है। तो हम इसे स्लीवलेस बनाने वाले हैं, आप चाहे तो इसमें स्लीव भी लगा सकते हैं। तो देखिए मैंने cutting कर दी है। अभी देखिए फ्रंट पार्ट को हमें उल्टा बिछा देना है, यानी कि जो हमारा फ्रंट वाला टॉप पार्ट है उसे हम उल्टा करके बिछाएंगे और इसमें हम princess cut के लिए निशान लगाएंगे। तो देखिए जहाँ पर हमने आर्म होल कट किया है वहाँ पर हमें नीचे से ऊपर की तरफ दो इंच पर निशान लगाना है। दो या फिर ढाई इंच पर हम निशान लगाएंगे आर्म होल वाली साइड पर। अभी देखिए जो princess cut के लिए हम सिलाई लगाने वाले हैं वो कहाँ तक लगाने वाले हैं, तो पंद्रह इंच तक हमें निशान लगाना है। तो पंद्रह इंच तक ही हम सिलाई लगाने वाले हैं। तो शोल्डर से लेकर हमें पंद्रह इंच तक निशान लगा देना है। उसके बाद जो बंद वाली साइड है वहाँ से हमें साढ़े तीन इंच पर निशान लगाना है। देखिए इस तरीके से ऊपर तक हम साढ़े तीन इंच पर निशान लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें साढ़े तीन इंच पर निशान लगाना है। उसके बाद देखिए जितने भी निशान हमने लगाए हैं उन सभी को हमें इस तरीके से मिलाते हुए लाइन ड्रॉ कर देनी है। जो आर्म होल की साइड पर हमने निशान लगाया है उसके भी साथ हमें इसी तरीके से लाइन ड्रॉ कर देनी है। तो ये हमारा princess cut का शेप हो जाएगा। अभी देखिए ऐसा ही निशान हमें दूसरी साइड पर भी लगाना है, क्योंकि दोनों ही साइड पर हम सिलाई लगाएंगे। तो हमें टॉप पार्ट को इस तरीके से खोलते हुए फोल्ड कर लेना है और हल्के से थपथपाएंगे तो दूसरी साइड पर भी हमारा ऐसा ही निशान आ जाएगा। ये देखिए इस तरीके से हमें इसे थपथपाना है। अभी हल्का हल्का निशान हमारा दूसरी साइड पर भी बन जाएगा, तो इसे हमें चौक की मदद से डार्क कर लेना है। तो दोनों साइड पर हमारे निशान बन चुके हैं, देख सकते हैं आप। अभी देखिए जो निशान हमने बनाए हैं उसे हमें इस तरीके से सिलाई लगाना है। उसके ऊपर आधा इंच का सिलाई मार्जिन छोड़ते हुए जहाँ तक हमने लाइन ड्रॉ की है वहाँ तक हमें इसके ऊपर सिलाई लगानी है। और इसी तरीके से दूसरी साइड पर भी जो लाइन हमने ड्रॉ की है उसी के ऊपर हमें इस तरीके से फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगानी है। तो दोनों साइड हमारे princess cut बन जाएंगे। तो देखिए मैंने दोनों साइड पर सिलाई लगा दी है और देखिए आगे से कुछ इस तरीके से नज़र आएगा। जैसे हमारी प्लेट्स बनती है बिल्कुल उसी तरीके से इसका शेप नज़र आता है। अभी देखिए क्योंकि हमने princess cut इसमें लगाया है तो जो हमारी शोल्डर वाली साइड है वहाँ पर इसका फैब्रिक थोड़ा सा अनइक्वल हो जाता है, तो उसे हमें अच्छे से कट कर लेना है। देखिए शोल्डर के ऊपर कट नहीं करना है, सिर्फ आर्म होल की साइड पर ही कट करना है दोनों ही साइड पर। तो देखिए मैंने कट कर लिया है और देखिए दोनों ही साइड पर हमने princess cut लगा दिए हैं, यानी कि सिलाई लगा दी है। अभी हम गले पर पट्टी अटैच करेंगे। तो फैब्रिक हमारा बिल्कुल भी नहीं बचा था, इसलिए मैंने दूसरे फैब्रिक में से ये तिरछी पट्टी कट कर ली है।
इसे सीधी साइड से ही गले के ऊपर रखते हुए इसमें सिलाई लगाकर पट्टी को डबल फोल्ड करते हुए उल्टी साइड पर पलट देना है। और इसी तरीके से बैक नेक के ऊपर भी हम तिरछी पट्टी अटैच कर लेंगे और इसे डबल फोल्ड करते हुए उल्टी साइड पर पलट देंगे। दोनों ही नेक पर हम पट्टी अटैच कर लेंगे। तो देखिए मैंने तिरछी पट्टी को अटैच कर लिया है। फ्रंट नेक के ऊपर भी और बैक नेक के ऊपर भी मैंने पट्टी को अटैच कर लिया है। अभी एक पार्ट को हमें सीधा रखना है और उसके ऊपर दूसरा पार्ट हम उल्टा रखेंगे और इसके शोल्डर जॉइंट कर लेंगे दोनों ही साइड से। तो ये देखिए मैंने इसके शोल्डर जॉइंट कर लिए हैं दोनों ही साइड से। अभी देखिए हमने फ्रंट पार्ट में सिलाई लगाई है, इसलिए बैक वाला पार्ट हमने बिल्कुल बराबर ही कट किया था, इसलिए बैक वाला पार्ट हमारा साइड से थोड़ा सा बड़ा हो जाता है। तो इसे हमें क्या करना है, इस तरीके से बैक वाले पार्ट को डबल फोल्ड कर लेना है और कमर तक हमें इसे आधा आधा इंच तक कट कर लेना है। देखिए सिर्फ बैक वाले पार्ट में ही कट करना है और कमर तक ही कट करेंगे, नीचे की साइड कट नहीं करना है। देखिए इस तरीके से आधा इंच तक हम इसे कट कर लेंगे तो ये बराबर फ्रंट वाले पार्ट के जैसा ही हो जाएगा। अभी हम आर्म होल के ऊपर भी तिरछी पट्टी अटैच कर लेंगे। आप चाहे तो इसमें स्लीव भी लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसे स्लीवलेस ही बना रही हूँ। तो तिरछी पट्टी को सीधी साइड से आर्म होल के ऊपर रखना है और डबल फोल्ड करते हुए उल्टी साइड पर पलट देना है। और इसी तरीके से दूसरे साइड के आर्म होल के ऊपर भी हम तिरछी पट्टी अटैच कर लेंगे। तो देखिए मैंने दोनों साइड के आर्म होल के ऊपर तिरछी पट्टी अटैच कर ली है। अभी हमें टॉप पार्ट को उल्टा कर देना है और साइड से दो इंच का गैप रखते हुए हमें इसकी फिटिंग कर लेनी है। सिर्फ कमर तक ही दो इंच का गैप रखना है, नीचे सिर्फ एक इंच का गैप रखते हुए इसकी फिटिंग कर देनी है दोनों ही साइड से। और उसके बाद जो नीचे वाली बॉर्डर है उसे हमें सिंपली डबल फोल्ड कर लेना है और इसके ऊपर हमें सिलाई लगा देनी है। तो देखिए मैंने इसकी फिटिंग कर ली है, दोनों ही साइड से मैंने इसकी फिटिंग कर ली है और नीचे की बॉर्डर को भी मैंने फोल्ड करते हुए इसमें सिलाई लगा दी है। और इसी के साथ ही हमारा princess cut A line top बनकर रेडी हो चुका है और ये है इसका final look. So friends, I hope आपको आज का ये ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। अगर आपको आज का ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कर देना। और अगर अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में उस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और आपको ये वीडियो कैसा लगा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा ये वीडियो देखने के लिए thank you so much friends.